हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Topic Study चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज 9 बजे वाली वीडियो में हम देखने वाले हैं बायोलॉजी के टॉप 50 ऐसे क्वेश्चन जो कि पिछले 15-20 सालों से लगातार पूछे जा रहे हैं। आप कोई ना कोई एग्जाम उठा के देख लेना, कोई ना कोई क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा इन्हीं 50 क्वेश्चंस में से। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और एक भी क्वेश्चन मिस मत करना, और 50 में से आप कितने सही कर पा रहे हैं अपना स्कोर इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में बता देना। किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा तब भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चैनल पे नए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को ऑन रखिएगा ताकि डेली आपको वीडियो के अपडेट मिलते रहें, एक भी वीडियो मिस ना हो। अभी तक की जितनी वीडियो मैंने अपलोड की है उनकी प्लेलिस्ट बना के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहाँ से जाके आपको सारी वीडियोस देख सकते हैं। दोस्तों Unacademy पर आप कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। आप सभी को पता है SSC, बैंक, रेलवे और भी ढेर सारे एग्जाम, जिस भी एग्जाम की आप तैयारी करना चाहते हैं Unacademy का सब्सक्रिप्शन लीजिए और ज्वाइन कर लीजिए वहाँ पे पूरा कंप्लीट कोर्स, और बहुत ही अच्छे तरीके से घर पे बैठ के आप तैयारी कर सकते हैं। बट वहाँ पे एक डिस्काउंट कोड की ज़रूरत होती है और डिस्काउंट कोड है STUDY10। इस कोड को लगा के आप मैक्सिमम डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं Unacademy के किसी भी सब्सक्रिप्शन में। और दोस्तों एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ बता रहा हूँ, SSC कैटेगरी में अभी 1 करोड़ तक की स्कॉलरशिप होने वाली है 28 फरवरी को 12 बजे, ठीक है। तो आप इसमें एनरोल कर सकते हैं और इसमें एनरोल करने के लिए भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है और आपको कोड यूज करना है STUDY10, S T U D Y one zero. इसी कोड को लगा के आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। फ्री एनरोलिंग है, बेस्ट और बिगेस्ट फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट है ये, जिसमें आप 1 करोड़ तक की प्राइस भी विन कर सकते हैं। इसमें एनरोल कर लीजिएगा। Unacademy प्लस के बहुत सारे बेनिफिट है, ये सारे आपको मिल जाएंगे जब आप Unacademy प्लस को ज्वाइन करेंगे। अगर आपने अभी तक मेरी प्रोफाइल फॉलो नहीं किया Unacademy पर तो तुरंत जाके फॉलो कर लीजिए, सौरभ मलिक नाम सर्च करके। अभी तक 68,000 स्टूडेंट फॉलो कर चुके हैं, आप भी फॉलो कर लेंगे। और मेरी रात के 11 बजे क्लास होती है, वो सारी क्लासेस आपको मिलना स्टार्ट हो जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। प्लीज़ एंड तक देखिएगा और सेशन को लाइक जरूर करिएगा।
क्वेश्चन है, निम्न में से किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, ठीक है, रिपीटेड क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। तो प्यारे दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा vitamin B twelve. Vitamin B twelve में आपका कोबाल्ट होता है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है, निम्न में से किन तत्वों की हीनता हड्डियों की कमजोरी के लिए उत्तरदायी है? देखिए हड्डियों की कमजोरी किन की कमी से आती है, यह आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका सही आंसर रहेगा, आप सभी जानते हैं कैल्शियम हड्डियों को मजबूत बनाता है, ठीक है, तो कैल्शियम और फास्फोरस की कमी से हड्डियों में कमजोरी आती है, ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा।
चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, मनुष्य के शरीर का तापमान होता है। तो मनुष्य के शरीर का तापमान दोस्तों कितना होता है? बिल्कुल 37 डिग्री सेल्सियस। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा। देखिए आपको जो भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में एक बार बस टाइप कर देना है कि कौन सा ऑप्शन सही है, इन तीनों में से, इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही था, बस नीचे कमेंट बॉक्स में आपको बताना था। ठीक है, चलिए मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती है? देखिए एक वीडियो मैंने अभी अपलोड की थी, ठीक है, स्केलेटन सिस्टम पे पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने उसमें दी थी, तो अगर आपने वो नहीं देखी है तो उसको देख लेना, चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में जाके उस वीडियो को देख लेना। और इसका सही आंसर क्या रहेगा? मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? तो इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों आठ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा आता है पित्त यानी कि बाइल जूस जमा होता है। तो ये जमा होता है, तो ये जमा होता है दोस्तों पित्ताशय में। इसका सही आंसर आपका रहेगा ऑप्शन ए। चलिए, और देखिए अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे के लिए, SSC के लिए, बैंक के लिए, ठीक है, डिफेंस के लिए, यूपीएससी के लिए, तो आप Unacademy का प्लस कोर्स ज्वाइन करके जो सब्सक्रिप्शन है उसको लेकर के कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं घर पे ही। ठीक है, आपको कहीं पे दूसरी बड़ी सिटी में जाने की ज़रूरत नहीं है या फिर कोई भी कोचिंग ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है। अब ऑनलाइन पे ही आप सब कुछ कवर कर सकते हैं। आपको करना क्या होगा, बस Unacademy लर्निंग ऐप अपने मोबाइल में डाउनलोड करना है, उसमें अपना गोल सेलेक्ट करना है किस एग्जाम की आप तैयारी करना चाहते हैं, गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करना है, जितने मंथ का कोर्स लेना है उतना सेलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। ठीक है, फिर जहाँ पर लिखा होता है एंटर Referral Code, वहाँ पर डालना है सौरभ इलेवन। वहाँ पर क्या डालना है, सौरभ इलेवन डालना है। इस डिस्काउंट कोड को आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और इसको डालने के बाद में अप्लाई के बटन पे क्लिक कर देना है। इससे आपकी जो भी फीस यहाँ पे दिख रही होगी वो कम हो जाएगी। उसके मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को कहते हैं। मानव शरीर में खून की शुद्धिकरण की प्रक्रिया को दोस्तों क्या कहते हैं, डायलिसिस कहते हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा। ठीक है, बहुत सारे बीमारी होती है जिसमें डायलिसिस कराया जाता है, तो आपने सुना होगा, तो उसमें एक्चुअली डॉक्टर क्या करते हैं, खून की शुद्धिकरण के लिए होती है ये। ठीक है, नेक्स्ट होता है गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम होते हैं। बिल्कुल दोस्तों ये होते हैं डीएनए और प्रोटीन के। ठीक है, तो ऑप्शन रहेगा बी राइट आंसर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, गाय के दूध का रंग किसकी उपस्थिति के कारण थोड़ा पीला होता है? तो गाय का दूध आपने अक्सर देखा होगा उस पर ऊपर पीली सी परत होती है क्योंकि उसमें कैरोटीन प्रेजेंट होता है। ठीक है, ऑप्शन रहेगा डी राइट आंसर।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा रोग वायु के माध्यम से फैलता है? निम्न में से कौन सा रोग वायु के माध्यम से फैलता है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा प्लेग। ठीक है, आपको कुछ ऑप्शन के अकॉर्डिंग भी आंसर लगाना है, तो यहाँ पर जो ऑप्शन है प्लेग, ये वायु के माध्यम से फैल सकता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा सांप जहरीला नहीं है? तो आपने बचपन में सुना भी होगा, ठीक है, बचपन में भी सुना होगा और कई बार देखने को सुनने को मिल जाता है कि अजगर के काटने से, मतलब अजगर के आ, में जहर नहीं होता है। ठीक है, तो कौन सा सांप है जो कि जहरीला नहीं होता है? तो अजगर इसका सही आंसर रहेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, भारतीय वन जीव के संदर्भ में फ्लाइंग फोक्स निम्नलिखित में से क्या है? तो फ्लाइंग फोक्स दोस्तों चमगादड़ है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तालाबों और कुओं में निम्न में से किस एक को छोड़ने से मच्छरों को नियंत्रण करने में मदद मिलती है? तो ये तो अभी मैंने मिक्स क्वेश्चन कराए थे एक दिन, तब भी कराया था। गैम्बूसिया इसका सही आंसर रहेगा। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सबसे अधिक ऊर्जा प्रदान करता है? निम्न में से कौन सबसे अधिक ऊर्जा प्रदान करता है? तो कार्बोहाइड्रेट इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों। ठीक है, तो सबसे अधिक ऊर्जा प्रदान क्या करता है? कार्बोहाइड्रेट। यहाँ पे चारों ऑप्शन आपने देख लिया है, वसा है इसमें, प्रोटीन है, विटामिन है, बट आपको ऑप्शन लगाना है ए राइट आंसर। इसमें कई स्टूडेंट प्रोटीन भी लगा देते हैं, बट नहीं लगाना है। ठीक है, एचआईवी क्या है? तो देखिए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा आपको सही लगता है। बिल्कुल एक विषाणु रोग है दोस्तों ये। इसका सही आंसर आप क्या लगाएंगे? तो ऑप्शन सी लगाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, डेंगू एक बुखार है जो उत्पन्न होता है और दूसरे शरीर में पहुंचता है। जल्दी से बताइए। बिल्कुल वायरस तथा मादा एडीज मच्छर द्वारा, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है इंसुलिन है। इंसुलिन क्या है दोस्तों? देखिए इंसुलिन एक हार्मोन है, ठीक है, और ये क्वेश्चन भी बड़ा ही रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आ चुका है। इवन ये आ, आपका यूपीएससी में भी आया था एक बार, ठीक है, आरआरबी में भी कई बार आ चुका है।
चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? तो प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक गैस है दोस्तों CO2। इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन डी रहेगा। पौधों व पेड़ का खाना तैयार करने की प्रक्रिया कहलाती है। तो पौधों व पेड़ का खाना तैयार करने की प्रक्रिया कहलाती है दोस्तों फोटोसिंथेसिस, बिल्कुल सही है, यानी कि option C is the correct answer. Chlorophyll हरित लवक में कौन सी धातु होती है? क्लोरोफिल हरित लवक में कौन सी धातु होती है? तो इसका सही आंसर रहेगा मैग्नीशियम। ठीक है, इसका सही आंसर मैग्नीशियम रहेगा, यानी कि ऑप्शन बी रहेगा। नेक्स्ट है डब्ल्यू बी, डब्ल्यू बी सी रहेगा यार, ये गलती से यहाँ पे बी हो गया। डब्ल्यू बी सी का मुख्य कार्य है, तो डब्ल्यू बी सी का मुख्य कार्य होता है रोग प्रतिरोध क्षमता बढ़ाना, तो ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रक्त में लाल रंग किस आ, के उपस्थिति के कारण होता है? रक्त में लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो दोस्तों जो हमारा कलर आ, मतलब ब्लड का जो कलर रेड होता है वो हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण होता है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है? तो प्यारे दोस्तों इसका सही आंसर बताइए फटाफट। निम्न में से कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है? तो कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन इसका सही आंसर रहेगा। ठीक है प्यारे दोस्तों, option D is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से किस प्रक्रिया में ऊर्जा मुक्त होती है? निम्न में से किस प्रक्रिया में ऊर्जा मुक्त होती है? तो श्वसन इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option A is the right answer. Insulin का आविष्कार किसने किया? देखिए सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, फिर से मैं बोल रहा हूँ वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, स्किप मत करिए। जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं इनको लाइव को बढ़ाइए, ठीक है, आपको बीच में छोड़ के नहीं जाना है। बीस या पच्चीस मिनट की मैक्सिमम वीडियो बन सकती है, तो अगर आप बीस पच्चीस मिनट में पचास साठ क्वेश्चन सीख रहे हैं तो क्या बुराई है यार, ठीक है। इसका सही आंसर क्या रहेगा? इंसुलिन का आविष्कार किसने किया था? तो ये किया था एफ जी बेंटिंग ने, ठीक है, तो इसका सही आंसर आपको ऑप्शन ए रहेगा।
मानव हृदय में कक्षों की संख्या होती है। बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है। तो मानव हृदय में कक्षों की संख्या दोस्तों चार होती है, ठीक है, ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। कॉकरोच सांस लेता है, तो कॉकरोच दोस्तों सांस लेता है, बिल्कुल लेता है वातक से। इसका सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, ठीक है। इसको इंग्लिश में बोलते हैं ट्रेची, ठीक है। चलिए, आलू में ब्लैक हार्ट रोग का कारण क्या है? ऑक्सीजन की कमी इसका सही आंसर रहेगा। तो आलू में जो ब्लैक हार्ट रोग होता है ये ऑक्सीजन की कमी से होता है, ठीक है। निम्न में से कौन कीट नहीं है? तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं दोस्तों, मकड़ी कीट नहीं है, ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा। मछली की विशेष संरचना सांस लेने में मदद करती है, तो इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों मछलियां जो सांस लेती हैं अपनी गिल्स से लेती हैं, तो गिल्स इसका सही आंसर रहेगा। Option D is the right answer. भूमिगत जल को प्रदूषित करता है, तो इसका आर्सेनिक इसका सही आंसर रहेगा, ठीक है। तो भूमिगत को, भूमिगत जल को प्रदूषित करता है आर्सेनिक, यानी कि option C is the right answer. निम्न में से सबसे ज्यादा वायु प्रदूषण करता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर में किस अंग में लसिका कोशिका बनती है? मानव शरीर में किस अंग में लसिका कोशिका बनती है? तो दीर्घ अस्थि इसका सही आंसर रहेगा। Option B is the right answer. Genetics निम्न में से किस का अध्ययन है?
जेनेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन है? अनुवांशिकता और विचरण का। ठीक है, तो ऑप्शन रहेगा डी राइट आंसर। प्रकाश संश्लेषण में सूर्य के प्रकाश का कौन सा रंग सबसे ज्यादा उपयुक्त किया जाता है? तो प्यारे दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा रेड यानी कि लाल कलर को। फाइव है, कहाँ काम करने वाले व्यक्तियों को ब्लैक लंग रोग हो जाता है? ब्लैक लंग रोग हो जाता है तो कोयले की खान में काम करने वाले व्यक्तियों को। ठीक है, तो इसका सही आंसर आपको ऑप्शन सी रहेगा प्यारे दोस्तों। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहते हैं? निम्न में से किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहते हैं? तो पलिहा को दोस्तों, ठीक है, पलिहा को आरबीसी का कब्रिस्तान कहते हैं, यानी कि option C is the right answer. मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो प्यारे दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा यूरोक्रोम। ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण गिरगिट रंग बदलता है? तो प्यारे दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा वर्ण की लवक। ठीक है, यानी कि option B is the right answer. चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, दिल का दौरा किस कारण से होता है? तो दिल आ, का दौरा किसके कारण से होता है? हृदय में रक्त की आपूर्ति के कारण। ठीक है, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। इंसुलिन उत्पादित होता है, इंसुलिन उत्पादित होता है तो इंसुलिन उत्पादित होता है दोस्तों अग्नाशय द्वारा। ठीक है, यानी कि ऑप्शन आपका डी रहेगा सही आंसर। विटामिन ए की कमी के कारण होता है, विटामिन ए की कमी के कारण होता है नाइट ब्लाइंडनेस, यानी कि option C is the right answer.
मशरूम क्या है? मशरूम क्या है? तो मशरूम एक कवक है। ठीक है गाइस, ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर रहेगा ए। कोशिका की आत्महत्या की थैली कहा जाता है। कोशिका की आत्महत्या की थैली कहा जाता है लाइसोसोम। तो इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन ए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधों में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया किसमें होती है? तो इसका सही आंसर रहेगा पूरे पौधे में। ठीक है, पूरा पौधा, यानी कि option D is the right answer. Next है, पादप वृद्धि हार्मोन जिब्रेलिन किस से निकलते हैं? निकाले जाते हैं, निकलते हैं दोस्तों, ये निकाले जाते हैं कवक से। ठीक है, यानी कि ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। आहार में लवण का मुख्य उपयोग होता है, सॉरी लवण हो गया, लवण का मुख्य उपयोग होता है। तो भोजन में पाचन के लिए HCl पैदा करना, आहार में लवण का मुख्य उपयोग होता है भोजन के पा, पाचन के लिए HCl पैदा करना, यानी कि ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर रहेगा। सेक्स हार्मोन स्रावित होते हैं, तो ये होते हैं एड्रिनल ग्रंथि द्वारा, यानी कि option B is the right answer. मानव त्वचा का रंग बनता है, मानव त्वचा का रंग बनता है हीमोग्लोबिन से। नेक्स्ट है, निम्न में से किसमें प्रचुर मात्रा में प्रोटीन होता है? देखिए सोयाबीन और मूंगफली में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन होता है। ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। पौधे में क्लोरोफिल बनाने के लिए कौन सा तत्व सहायता करता है? तो इसका सही आंसर मैग्नीशियम रहेगा, यानी कि option B is the right answer. प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद है, तो प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद है कार्बोहाइड्रेट, यानी कि option A is the right answer.
दूध का धवल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? दूध का कलर व्हाइट होता है किसकी उपस्थिति के कारण? तो केसीन की उपस्थिति के कारण। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, डेंगू बुखार में मानव शरीर में निम्नलिखित में से किसकी कमी हो जाती है? तो जब भी डेंगू बुखार आता है कि प्लेटले प्लेटलेट्स कम हो गई, तो बिल्कुल प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। ठीक है गाइस, चलिए डीएनए की द्विहेलिक्स संरचना को पहली बार किसने प्रस्तावित किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वाटसन तथा क्रिक ने, ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या रहा है, सर्वग्राही कौन सा ब्लड ग्रुप होता है? तो सर्वग्राही कौन सा ब्लड ग्रुप होता है दोस्तों? ए बी होता है। ठीक है, और सर्वदाता जो सबको दे सकता है वो होता है आपका ओ। तो ये आपको याद रखना है। मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है? तो इसका सही आंसर रहेगा गैस्ट्रिन, यानी कि B is the right answer. ठीक है, पोलियो, पोलियो किसके संक्रमण के कारण होता है? पोलियो किसके संक्रमण के कारण होता है? तो प्यारे दोस्तों इसका सही आंसर क्या रहेगा? यकृत, यानी कि option A is the right answer.
तो thank you so much guys, आपने इस सेशन को पूरा एंड तक देखा। आई होप कि आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर लीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। थैंक यू सो मच, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.